Hello everyone, here is Deepti. Welcome back to the channel score with Deepti. I hope आपको जो मैंने लास्ट सेशन में एक्सरसाइज 1.2 का फर्स्ट क्वेश्चन और सेकंड क्वेश्चन करवाया है वो अच्छे से क्लियर हो गए हैं। तो आज हम स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 1.2 का थर्ड क्वेश्चन। ये क्वेश्चन सेकंड क्वेश्चन से ही मिलता जुलता है। तो let's read. Find the LCM and HCF of the following integers by the prime factorization method. ये जो नंबर दे रखे हैं इनका हमें एचसीएफ और एलसीएम फाइंड आउट करना है। किस मेथड से? प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से। तो फर्स्ट हम क्या करते हैं, हमें तीन नंबर है 12, 15 एंड 21। फर्स्ट हम 12 की फैक्टराइजेशन कर लेते हैं। टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री। ऐसे 15 के भी कर लेते हैं। 15, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फाइव वन जा फाइव। नेक्स्ट 21 की भी कर लेते हैं। थ्री सेवन जा सेवन वन जा। तो 12 की फैक्टर क्या आ गए? Two multiply two multiply three multiply one, means two two time है, three one time and one. ऐसे ही 15 के क्या फैक्टर आ गए? Three multiply five multiply one, means three one time, five भी वन टाइम और वन वन टाइम। ऐसे ही 21 के क्या फैक्टर आ गए? Three multiply seven multiply one, three भी वन टाइम है, सेवन भी वन टाइम है और वन भी वन टाइम है। अब एचसीएफ कैसे फाइंड आउट करेंगे हम? एचसीएफ क्या होता है? कॉमन, जैसे कि 2 है, फर्स्ट 2 इसमें है नहीं है तीनों में, ओनली 12 में वाले फैक्टराइजेशन में है। नेक्स्ट 2 तो है ही नहीं, 3 देख लेते हैं, 3 यहाँ है, यहाँ भी है, यहाँ भी है। तो एचसीएफ क्या आ गया हमारे पास? 3, 1 नंबर इसमें आ गया। सेकंड 1, 1 यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, तो 1। तो मीन्स जो कॉमन नंबर होते हैं वो ही हम लेते हैं। जो तो एचसीएफ क्या आ गया हमारे पास? 3। तो ऐसे ही एलसीएम फाइंड आउट कर लेंगे। एलसीएम क्या लेते हैं हम? हाईएस्ट पावर लेते हैं। जैसे कि 2 यहाँ पर 2 टाइम है और 15 और 21 की फैक्टराइजेशन में 2 नहीं है तो 2 को 2 टाइम ले लेंगे। 3 यहाँ पर भी 1 टाइम है, यहाँ भी 1 टाइम है, यहाँ भी 1 टाइम है, तो 3 को as it is 1 time ले लेंगे। 1 यहाँ भी 1 टाइम, 1 टाइम, 1 टाइम। 5, अब इसमें तो हो गए फैक्टर, यहाँ पर 5 1 टाइम, 7 1 टाइम। मीन्स जो हाईएस्ट पावर है उसी को हम एलसीएम में लिख लेते हैं। तो टू टू ज़ा फोर, थ्री वन ज़ा थ्री, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, ट्वेल्व थर्टी फाइव।
नेक्स्ट थर्टी फाइव को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर लेंगे। टू फाइव ज़ा टेन, टू थ्री ज़ा six, seven, five three, zero, twelve, four. तो ये आंसर क्या आ गया? फोर टू ज़ीरो। ये हमारा एलसीएम आ गया। अब इसी क्वेश्चन का सेकंड पार्ट कर लेते हैं। इसमें क्या नंबर दे रखे हैं? Seventeen, twenty three, twenty nine. First हम इसकी क्या करेंगे? फैक्टराइजेशन कर लेंगे। सेवनटीन के फैक्टर बना लेते हैं। सेवनटीन वन ज़ा। नेक्स्ट ट्वेंटी थ्री के, ट्वेंटी थ्री प्राइम नंबर है, ट्वेंटी थ्री वन ज़ा अपनी टेबल में आता है। Seven, next twenty nine, twenty nine one ज़ा। तो सेवनटीन के क्या फैक्टर हो गए? Seventeen multiply one, twenty three के क्या फैक्टर हो गए? ट्वेंटी थ्री मल्टीप्लाई वन। ऐसे ट्वेंटी नाइन के क्या फैक्टर हो गए? Twenty nine multiply one. Next H C F. H C F हम कैसे निकालते हैं? जो कॉमन होता है, जो तीनों में हो। जैसे तीन नंबर है ना तो तीनों में होना चाहिए, तो यहाँ पर वन नहीं है बस। सेवनटीन तो किसी में नहीं है, ट्वेंटी थ्री भी नहीं है और किसी में ट्वेंटी नाइन भी नहीं है किसी में, तो वन ही इसमें एच सी एफ है। नेक्स्ट एलसीएम। एलसीएम क्या लेते हैं हम? हाईएस्ट पावर, मीन्स यहाँ पर सेवनटीन वन टाइम है, इसमें नहीं है, इसमें भी नहीं है, तो सेवनटीन एज इट इज लिख देंगे। नेक्स्ट वन वन टाइम है सब में। Next twenty three one time है, ट्वेंटी थ्री लिख देंगे। ट्वेंटी नाइन वन टाइम है, ट्वेंटी नाइन एज इट इज लिख देंगे। अब इसको क्या करेंगे? मल्टीप्लाई कर लेंगे। सेवनटीन वन ज़ा सेवनटीन मल्टीप्लाई ट्वेंटी नाइन को ट्वेंटी थ्री से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, टू थ्री टू जा सिक्स एट, टू नाइन जा एटीन, टू टू जा फोर फाइव, सेवन सिक्सटीन सिक्स, ये आ गया हमारा सिक्स सिक्स सेवन। नेक्स्ट अब सेवनटीन को सिक्स सिक्स सेवन से मल्टीप्लाई कर लेंगे। सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, फोर सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, फोर्टी टू और फोर फोर्टी सिक्स, फोर सेवन सिक्स जा फोर्टी टू और फोर फोर्टी सिक्स, सेवन सिक्स सिक्स। तो क्या आ गया हमारे पास? नाइन थ्री थ्री फाइव और सिक्स इलेवन। हमारे पास ये हमारे पास मल्टीप्लाई करके आ गया one one three three nine. ये हमारे पास एलसीएम आ गया और ये एचसीएफ आ गया। नेक्स्ट पार्ट, इसमें हमें क्या नंबर दे रखे हैं? Eight, nine and twenty five. First factorization कर लेंगे एट के, टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू। नाइन के भी फैक्टर बना लेते हैं, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री। नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव के फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव। तो अब इन फैक्टर्स को हम लिख लेंगे। एट के क्या फैक्टर हैं? Two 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 one, two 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 one means two three times है और वन वन टाइम है। ऐसे नाइनटीन के क्या फैक्टर हैं? Three three one, three two time है, वन वन टाइम है। ऐसे ही ट्वेंटी फाइव के five five one, five two time है और वन वन टाइम है। अब H C F find out करना है। एच सी एफ कैसे निकालते हैं हम? कॉमन, जो कॉमन हो, तो इसमें कॉमन क्या है? टू थ्री टाइम है, टू नहीं है, थ्री भी नहीं है, फाइव भी नहीं है, तो वन ही है कॉमन। तो एच सी एफ क्या आ जाएगा? One. Next L C M, L C M क्या होता है? नंबर हाईएस्ट पावर में होता है। तो यहाँ पर टू थ्री टाइम है और इनमें टू नहीं है, तो टू थ्री टाइम ही लिख देंगे। Next one, next three, three two time है, फाइव। मीन्स एलसीएम में हम जितने भी फैक्टर होते हैं सब लिखते हैं, लेकिन जिनकी पावर ज़्यादा होती है वही नंबर हम ले लेते हैं, उसी पावर वाला नंबर ले लेते हैं। जैसे कि टू की पावर थ्री थ्री टाइम है, तो ज़्यादा वाली पावर जो है, जो हाईएस्ट पावर है, वही पावर हम लिख लेते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट अब इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे। टू टू को थ्री टाइम, टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, मल्टीप्लाई वन, मल्टीप्लाई थ्री थ्री ज़ा नाइन, मल्टीप्लाई फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। तो क्या आ जाएगा? एट वन ज़ा एट, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, फोर, नाइन टू ज़ा एटीन और फोर ट्वेंटी टू। तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा? एट फाइव ज़ा फोर्टी फोर, एट टू ज़ा सिक्सटीन और फोर ट्वेंटी टू, एट टू ज़ा सिक्सटीन और टू एटीन। ये हमारे पास एलसीएम आ गया और ये एचसीएफ। आई होप आपको ये क्वेश्चंस क्लियर हो गए हैं। इसको आप वन और टू टाइम रिपीट करना, आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। और कोई डाउट हो या क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना, और मेरे इस चैनल को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और सब्सक्राइब करना।